सो, दोस्तों जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख ही लिया होगा, अगर दोस्तों आपका Phonepe account ऑटोमेटिक दोस्तों अपने आप जो है यहाँ पर जो इस तरीके का दोस्तों problem आ रहा है, सेन आउट हो चुका है दोस्तों, और आप जब उसे लॉगिन करने जा रहे हैं तो unable to proceed your PhonePe account, this blockade your security reason, please contact support request account unblock. इस तरीके का दोस्तों अगर आपको ऑप्शंस आ रहे हैं, अगर आपको इस तरीके का problem आ रहा है दोस्तों, तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए ही दोस्तों बनाया जा रहा है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आज आपको कंप्लीट प्रोसेस में आपको दिखाने वाला हूं कि ये problem जो है हमें दोस्तों क्यों हमें देखने को हो रहा है और हमारा जो है यहाँ पर जो है किस किस तरीके से जो है Phonepe account क्यों ब्लॉक हो चुका है, इसको किस तरीके से अनब्लॉक करेंगे और किस तरीके से दोस्तों Phonepe अनब्लॉक करने के बाद इसे हम किस तरीके से लॉगिन करके और पहले जो हम जिस तरीके से ट्रांजैक्शन करते थे उसको हम किस तरीके से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये problem काफी लोगों के साथ हो रहा है दोस्तों, लाखों लोगों के साथ हो रहा है मेरे हिसाब से। अगर आपका भी ये problem हो चुका है, अगर आपको यहाँ पर लिख करके आ रहा है phonepe unable to proceed your Phonepe account is blocked, तो ये वीडियो आज आप सभी के लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको आज मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस में आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से इसे सही किया जाता है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं दोस्तों किस तरीके से जो है हम इसका problem सोल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, Phonepe एप्लीकेशन को सबसे पहले जो है आपको अनइंस्टॉल कर देना होगा। तो उसके लिए दोस्तों प्ले स्टोर में आएंगे एंड यहाँ पर आने के बाद आप सर्च करेंगे, लिख करके यहाँ पर आप जो आप सर्च करेंगे Phonepe एंड यहाँ पर दोस्तों हम जैसे Phonepe लिखते हैं, सॉरी यहाँ पर जो है मैंने गलत टाइप कर दिया था दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों Phonepe एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले आपको इसे अनइंस्टॉल कर देना है, बिल्कुल इसी तरीके से। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको जो है इसे फिर से इंस्टॉल करना है। इसका जो लिंक दोस्तों मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ दोस्तों लेटेस्ट वर्जन का, वहां से आपको डायरेक्ट क्लिक करके डाउनलोड करना है। नहीं तो दोस्तों आप यहाँ पर जो है अगर आपने पहले से दोस्तों डाउनलोड किया होगा वहां से जो है आपको डायरेक्ट डाउनलोड प्ले स्टोर से नहीं करना है, नहीं तो आपका फिर से यहाँ पर दोस्तों अनब्लॉक नहीं होगा। फिर मुझे मत बोलना कि भाई मेरा problem सॉल्व नहीं हुआ, तुमने किस तरीके से बताया, इसका जिम्मेवार मैं नहीं ले पाऊंगा। तो जो लिंक है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, कमेंट सेक्शन में पिन किया है, वहां से डायरेक्ट क्लिक करके डाउनलोड करना। एंड यहाँ पर दोस्तों पहले हम 100% डाउनलोड होने देते हैं, उसके बाद सारा प्रोसेस हम देखते हैं किस तरीके से इसे सही किया जाता है। फाइनली दोस्तों Phonepe एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल हो चुका है, ओपन करेंगे। अब ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दोस्तों डाल करके यहाँ पर जो Phonepe के अंदर लॉगिन करना है। अब यहाँ पर आपको उसी मोबाइल नंबर को डालना है जिससे आप Phonepe बनाना चाहते हैं, Phonepe चलाना चाहते हैं, जो या जो दोस्तों आपके जो है यानी कि दोस्तों बैंक अकाउंट के साथ जो है मोबाइल नंबर लिंक है, उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर दर्ज करना है। सबसे पहला चीज तो आपको इस चीज का पता लगाना है कि आपके बैंक अकाउंट के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, आपने अकाउंट ओपन कराया था तो कौन सा मोबाइल नंबर आपने बैंक में जमा किया था।
तो वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर दर्ज दर्ज करेंगे। तो चलिए फटाफट से मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, उसके बाद आगे दिखाता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों आपके सामने दोस्तों देख पा रहे होंगे अब इस तरीके का दोस्तों हमें problem आ रहा है। पहले दोस्तों हमें कुछ और problem आ रहा था, लेकिन अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ और problem आ रहा है, तो हम रीट्राई में फिर से क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों मोबाइल नंबर हमारा आ चुका है, फिर से हम यहाँ पर प्रोसीड करेंगे। उसके बाद दोस्तों फिर से हमें इस तरीके का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आपको इसका एक स्क्रीनशॉट इस तरीके का लेना है। अब यहाँ पर इस तरीके का दोस्तों आपके अपने मोबाइल फ़ोन पे दोस्तों एक स्क्रीनशॉट ले लेना है, एक चीज़ का आपको याद रखना है। उसके बाद दोस्तों इसको सही करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन से मिल रहा है कॉन्टैक्ट सपोर्ट, इसमें आपको क्लिक करना है। ध्यान से देखना, सारा चीज़ प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ, अच्छी तरीके से समझा रहा हूँ। इस तरीके का वीडियो आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं पर भी दोस्तों देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आप जो भी लैंग्वेज के लिए दोस्तों कंफर्टेबल है वो लैंग्वेज आप यहाँ पर चूज करेंगे। जैसे कि मुझे जो है इंग्लिश नहीं चाहिए दोस्तों, मैं यहाँ पर हिंदी करना चाहता हूँ क्योंकि इंग्लिश मुझे थोड़ा सा problem है। तो अगर आपको लगे कि आप इंग्लिश में अगर आप कर पाओगे तो इंग्लिश ही रहने देना। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे थोड़ा सा आना है, नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा कॉन्टैक्ट अस, हमसे संपर्क करें, इसमें दोस्तों आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। ध्यान से देखना, सारा चीज आपको प्रूफ के साथ दिखा रहा हूं, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको उसी मोबाइल नंबर को डालना है जो मोबाइल नंबर आप जो phonepe के अंदर लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे। चलिए मैं मोबाइल नंबर डाल के नेक्स्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरीके का दोस्तों एक ऑप्शन आएगा। आप यहाँ पर I am not robot में क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों आपको जो है कुछ कैप्चर वगैरह मिलाने के लिए बोला जाएगा दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर जो है इस तरीके का इंटरफेस हमें कैप्चर आ रहा है, तो कैप्चर मिलाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर वेरीफाई करेंगे। अगर आपका कैप्चर अच्छा से मैच नहीं करता है दोस्तों तो यहाँ पर जो आपके सामने इमेज एरर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप कैप्चर मिलाएंगे। हमारा कैप्चर दोस्तों मिल चुका है। हम यहाँ पर जो क्या करेंगे, सबमिट ओटीपी में हम क्लिक करेंगे। अब जैसे सबमिट ओटीपी में क्लिक करते हैं हमारे मोबाइल नंबर पे दोस्तों एक ओटीपी आएगा। सबमिट ओटीपी वाले यहाँ पर जो है सबमिट यहाँ पर दोस्तों देखते हैं phonepe की तरफ से दोस्तों ओटीपी आ चुका है। चलिए हम ओटीपी डाल के सबमिट करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर रीजन चूज करना है, आप किस रीजन से जो है आप यहाँ पर आपका क्या problem है। तो यहाँ पर दोस्तों आप चूज करेंगे, यहाँ पर आप क्या चूज करेंगे वो मैं आपको चलिए दिखा देता हूँ। एंड दोस्तों यहाँ पर आप चूज करेंगे अनेबल टू इशू। यहाँ पर दोस्तों phonepe यहाँ पर रिफंड के नीचे एक ऑप्शन से मिल रहा है अनेबल टू, यानी कि दोस्तों अनेबल टू अस phonepe, इसमें आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने क्या problem आ रहा है phonepe login करते वक्त, तो यहाँ पर दोस्तों Unable to proceed, तो यहाँ पर दोस्तों अनेबल टू लॉगिन रजिस्टर, यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने इस तरीके का problem आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, ऊपर वाले रीजन को चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, एक्शन फाइल में आप क्लिक करेंगे और यहाँ से जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था जिस तरीके का जो problem आ रहा है यहाँ से आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऐसे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका गैलरी ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। यहाँ से एक स्क्रीनशॉट जो आपने अभी लिया था यहाँ पर अपलोड करेंगे। अपलोड होने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर रीजन में यहाँ पर टाइप करेंगे phonepe यानी कि फास्ट यहाँ पर जो सर्विस यहाँ पर आपको यहाँ पर बोलना है कि मेरा जो फ़ोन पे एप्लीकेशन है जल्द से जल्द यहाँ पर सही किया जाए। तो चलिए मैं टाइप करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चूज करेंगे आप यहाँ पर प्लीज फास्ट problem, यानी कि दोस्तों problem solve phonepe team. और यहाँ पर दोस्तों आपका फोटो अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पर आप सेंड करेंगे। यहाँ पर दोस्तों 24 से 48 घंटे के बाद दोस्तों आपका फोन पे एप्लीकेशन जो है दोस्तों अनेबल हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर जो है लॉगिन कर पाओगे, इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो यही एक सही तरीका था, मैंने आपको बताया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब।